नमस्कार चात्रगन हिंदी व्याकरण में आप सभी का स्वागत है मैं राजिंद्र चड़जा आज आपको हिंदी व्याकरण में संगना और संगना की परिभाशा और संगना के भेद के बारे में समझाओगा संगना क्या है तो पहले देखते हैं संगना की परिभाशा किसी भी व्यक्ति, वस्तू, जाती, भाव या स्थान के नाम के संगना करते हैं अमेरिका भारत स्थान है, गुजरात है, अमेरिका है, बच्पन, मिठास, प्रेम, ये सब भाव है, किताब, टेबल, ये सब वस्तू है आपको समझ में आगे होगा कि किसी भी व्यक्ति, वस्तू, जाती या भाव या स्थान के नाम को ही संगना करते हैं संगना के भेद देखें, व्यक्ति वाचक संगना, भाव वाचक संगना, जाती वाचक संगना आज हम व्यक्ति वाचक, भाव वाचक और जाती वाचक इन तीन संगना के बारे में समझेगे द्रविवाचक संगना, याने की, पानी, तेल, पैट्रोल, लोहा, सोना, चान्दी, ये सब ही द्रविवाचक संगना में आते हैं व्यक्तिवाचक संगना इंगलिस में इसे प्रॉपर नाव से भी जाना जाता है जो शब्द केवल एक व्यक्ति वस्तू या स्थान का बूद कराते हैं उन शब्दों को व्यक्तिवाचक संगना कहते हैं याद रखना केवल एक व्यक्ति वस्तू या स्थान को प्रॉपर जैसे भारत, चीन, अमेरिका, नेपाल ये सब स्थान का बूद कराते हैं साइकल ये सब वस्तू का बूद कराते हैं सूरेश, रमेश, महात्मा गांदी ये सब व्यक्ति के बूद कराते हैं आपका नाम है आपके फ्रेंज का नाम है वो सभी व्यक्तिवांचक संगना है रमेश बाहर खेल रहा है महेंद्र सिंग ध्वनी क्रिकेट खेलते हैं मैं भारत में रहता हूं महा भारत एक महानगरंद है अमिताप बच्चन कलाकार है तो आप देख सकते हो कि उपर जो दिये गए वाक्य में रमेश महेंद्र सिंग ध्वनी भारत महा भारत अमिताप बच्चन संगना शब्द कह लाएंगे क्योंकि ये शब्द किसी विशेश व्यक्ति वस्तू या स्थान का बोध कराते आप लोगों को समद में आ गया होगा कि व्यक्ति वाचक संगना में केवल एक व्यक्ति वस्तू स्थान का बोध करात येसे शब्द है उन लोगों को व्यक्ति वाचक संगना करते हैं जाती वाचक संगना जो शब्द किसी व्यक्ति वस्तू या स्थान की समपूर्ण जाती का बोध कराते याद रखना समपूर्ण जाती मान लोगों की परवत शब्द है तो परवत हिंदूस्तान के जितने परवत है अमेरिका में जितने परवते पूरी दुनिया में जितने परवते ओ सभी परवत का उसमें समावेश हो जाता है इसलिए बोला कि व्यक्ति वस्तुयास्थान की समपूर्ण जाती का बूद कराते उन शब्दों को जाती वाचक संगना करते हैं जैसे मोबाईल, टीवी, गाव, स्कूल, आदमी, जानवर, मोबाईल टीवी वस्तू हुए, गावर स्कूल स्थान हुए, देश, आदमी, जानवर ये सप्रानी हुए, जातिवाचक संगना अन्यवदार, स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं, बिल्ली चुहें खाते हैं, पैड जातिवाचक संगना शब्द कहलाएंगे, स्कूल भी, क्योंकि ये किसी विशेश बच्चे या पक्षी का बोधना कराकर, सभी बच्चे वा पक्षियों का बोध कराते हैं, परवत है, नदी है, देश है, छात्र है, ये सभी जातिवाचक संगना है, ये किसी विशेश वस् जो शब्द किसी चीज या पदार्थ की अवस्ता दशा या भाव का बोध कराते हैं उन शब्दों को भावाचक संगना कहते हैं याद रखो जो शब्द किसी चीज या पदार्थ की अवस्ता दशा या भाव मन के भाव भी इसमें आते हैं जैसे बचबन बुढ़ापा मोटापा मिठास प्रेम अहिंसा प्रामानिकता ये सबी इसमें आते हैं ज्यादा दोड़ने से मुझे ठकान हो जाती हैं लगातार परिश्तरम करने से सफलता मिलेंगी उपर दियेगे वाक्यों में ठकान से ठकने का भाव सफलता से सफल होने का भाव व्यक्त हो रहा है इसलिए ये भावाचक संगना कहलाते हैं भावाचक संगना के लिए याद रखे ये संगना अद्रश्य रूप से होती प्रे अहिंसा प्रामानिकता ये दिखते नहीं ओ सिर्फ फिलिंग से हम अनुभो कर सकते इसलिए भावाचक संगना याद रखना कि भावाचक संगना में बचबन, बुढ़ापा, मोटापा, मिठास ये सबी मन के भाव, चीजया पदात की अवस्ता, दर्शाया उनके भाव का भूध कराते हैं आज हम यहीं तक रखेंगे, दर्विवाचक के लिए भी मैंने पहले बोल दिया कि पानी, तेल, घी ये सबी दर्विवाचक, सोना, लोहा, चांदी ये सबी दर्विवाचक संगना है, छात्र, गर्ण, शिक्षक, गर्ण, विध्यार्थी, मंडर, ये सबी समुआ चक है, आ झाल guaranteesवाचक के लिए गसा बrik बेंक्यू á dwand щоocy बस्तों वाटी ये सबीक बाक है, तो ये सबीक्षक के सिर्वाचक के विद्वाचक के लिए शनक्षक बाराइब।